मुस्लिम चेहरों में शामिल रहे वसीम रिजवी इस्लाम धर्म छोड़कर आज से हिंदू बन गए हैं। गाजियाबाद में यति नरसिंहानंद सरस्वती ने सनातन धर्म में उन्हें शामिल कराया। वसीम रिजवी ने कहा कि मुझे इस्लाम से बाहर कर दिया गया है, हमारे सिर पर हर शुक्रवार को इनाम बढ़ा दिया जाता है, आज मैं सनातन धर्म अपना रहा हूं। वसीम रिजवी ने पहले ही घोषणा कर रखी थी कि वो सोमवार को इस्लाम छोड़कर सनातन धर्म में शामिल होंगे। इस मौके पर यति नरसिंहानंद सरस्वती ने कहा कि हम वसीम रिजवी के साथ हैं। वसीम रिजवी त्यागी बिरादरी से जुड़ेंगे। शिया सेंट्रल वक्फ बोर्ड के पूर्व चेयरमैन वसीम रिजवी ने ऐलान किया था कि वो इस्लाम छोड़कर हिंदू धर्म अपनाने जा रहे हैं। उन्होंने कहा था कि डासना के देवी मंदिर के महंत यति नरसिंहानंद सरस्वती उन्हें सनातन धर्म में शामिल करवाएंगे। तो इस पूरे मामले पर कहीं ना कहीं कहा जा सकता है कि सियासत तेज हो सकती है। सनातन धर्म में वसीम रिजवी शामिल हो चुके हैं, यति नरसिंहानंद ने उन्हें शामिल कराया है। दरअसल वसीम रिजवी ने पहले कहा था कि हमें इस्लाम से दूर कर दिया गया है और हर शुक्रवार को हमें लेकर तमाम बातें की जाती हैं, इस वजह से सोमवार को वो इस्लाम छोड़कर हिंदू धर्म अपना लेंगे और आज ऐसा ही हुआ। और इसी दौरान यति नरसिंहानंद ने साफ तौर पर कहा कि हम वसीम रिजवी के साथ हैं और आगे भी यूं ही खड़े रहेंगे, हम त्यागी बरादरी में उन्हें शामिल करने जा रहे हैं। तो वसीम रिजवी ने इस्लाम छोड़ दिया है और हिंदू धर्म अपना लिया है। और इसी खबर पर ज्यादा अपडेट के लिए जितेंद्र मेरे सहयोगी जुड़ गए हैं। जितेंद्र, क्या कुछ जानकारी मिल रही है? गाजियाबाद में यति नरसिंहानंद ने वसीम रिजवी को हिंदू धर्म में शामिल किया है।
हाँ जी बिल्कुल, देखिए जिस तरह से जो है वो मंदिर जा रहे थे, वो भी उस वक्त मंदिर जा रहे थे जब मंदिर पर लिखा था कि मुस्लिमों का जो प्रवेश है वो वर्जित है, और इन तमाम चीजों को लेकर जब वो पहुंचे थे तभी से अटकलें लगाई जा रही थी वो सनातन धर्म में जो है प्रवेश करने वाले हैं। और इसके अलावा अगर आज की बात की जाए तो जो वसीम रिजवी है वो इस्लाम के प्रमुख चेहरों में रहे हैं, लेकिन उनके जो बयान थे वो कुछ इस तरह के थे कि वसीयत को लेकर वो चर्चा में रहते थे। इसके अलावा अगर कुरान की 26 आयात हटाने की उन्होंने मांग की थी, और ये तमाम चीजें ऐसी थी जिससे लग रहा था कि वो जो है हिंदू धर्म में प्रवेश करेंगे। आज ठीक उसी तरह से उन्होंने,
बिल्कुल जितेंद्र, एक तरफ अभी उन्होंने उनकी जो किताब है वो प्रकाशित हुई जिसका नाम मोहम्मद था, तस्वीरों में भी आप देख सकते हैं। इस दौरान भी बहुत ज्यादा बवाल हुआ था। तो ऐसे में वसीम रिजवी ये समझ चुके थे कि मुस्लिम धर्म में उनका कोई औचित्य नहीं रह चुका है।
जी हाँ बिल्कुल,
प्रमुख चेहरे तो थे, लेकिन कहीं ना कहीं ये कहा जा सकता है कि उनको उतनी जो अगर कहें तो प्रमुखता नहीं दी जा रही थी, लेकिन अब वो हिंदू धर्म में शामिल हो गए हैं।
जी
ऐसे में ये कहा जा सकता है कि ये सियासी मुद्दा भी हो सकता है।
जी बिल्कुल, देखिए पूरी तरह से सियासी मुद्दा इसको माना जा सकता है, क्योंकि अभी uttar pradesh में विधानसभा चुनाव भी होने हैं और इसके अलावा Uttarakhand और ऐसे ही टोटल 5 राज्य हैं जिनमें चुनाव होने हैं। तो इसके वजह से जिस समय पर इन्होंने ये धर्म परिवर्तन किया है, ये बेहद ही अहम माना जा रहा है। इसके अलावा अगर बात की जाए जो उन्होंने बुक लिखी थी उसको लेकर भी काफी बवाल उठा था और जिसमें उन्होंने मोहम्मद को सीधा सीधा तौर पर कहा था कि 1400 ईस्वी पूर्व पहले एक मोहम्मद आए थे जिन्होंने अपना आतंकी गुट जो है वो शुरू किया था और वो आज तक चल रहा है। इन तमाम चीजों को लेकर जो है बयानबाजी लगातार हो रही थी और आज जो है उन्होंने उन सभी अटकलों को बंद करते हुए अपना जो है हिंदू धर्म अपना लिया है। जी
जितेंद्र, यहाँ पर अगर गाजियाबाद के डासना मंदिर की हम बात करें तो उनके जो प्रमुख हैं यति नरसिंहानंद, उन्होंने सदस्यता दिलाई है हिंदू धर्म की। तो ऐसे में उनका क्या बयान है इस पूरे मामले को लेकर, वसीम रिजवी को लेकर, क्योंकि उन्होंने साफ साफ बोर्ड पे लिखा है कि कोई भी मुस्लिम यहाँ ना आए, उनका प्रवेश पूरी तरह से वर्जित है।
जी बिल्कुल, देखिए उन्होंने कहा है कि वह वसीम रिजवी के साथ है और वसीम रिजवी जो है अब त्यागी बिरादरी से जुड़ने वाले हैं। और आपकी जानकारी के लिए बता दूं, जो यति नरसिंहानंद है वो भी पहले त्यागी बिरादरी से ही आते थे। तो इन तमाम चीजों को लेकर जो है इनकी जो आपस की जो जुगलबंदी है वो काफी तेज है और इससे जो है अब आने वाले समय में जो देखा जाएगा कि जिस तरह से मंदिर और जो मुस्लिम एरिया में जो मंदिर है उसको लेकर जो बातें चलती आई है अब वो ज्यादा तेज होने वाली है। जी।
बिल्कुल जितेंद्र, शुक्रिया तमाम जानकारी पहुंचाने के लिए। तो ये बड़ा मुद्दा आज का अगर हम देखें, क्योंकि धर्म से जुड़ा हुआ है, तो ऐसे में अगर वसीम रिजवी की हम बात करें जो हमेशा से ही इस्लाम धर्म को लेकर मुखर रहे हैं, अभी हाल ही में उन्होंने एक किताब लिखी थी, जिस किताब पर बहुत ज्यादा बवाल हुआ था, कई मुस्लिम संगठन, कई मुस्लिम धर्मगुरु इससे बेहद नाराज नजर आ रहे थे। अब तो वसीम रिजवी हिंदू धर्म में शामिल हो गए हैं, हिंदू धर्म उन्होंने अपना लिया है, तो ऐसे में आगे किस तरह की तस्वीरें सामने आएंगी ये देखना होगा, लेकिन इससे एक सियासी मुद्दा जरूर पैदा हो रहा है। तो वसीम रिजवी ने इस्लाम धर्म छोड़ दिया है और अब वो